Hello everyone, myself Muskan Sharma and welcome you all to the Udit Pharmacy. तो आज हम हमारा D.Pharma 1st year का जो सब्जेक्ट है that is Human Anatomy and Physiology, उसका जो चैप्टर है टिश्यूज, उसके इंपॉर्टेंट MCQs आज वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। ओके, सो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़रूर लाइक करें एंड आप हमें टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे हम डेली क्विजेस अपडेट करते हैं। फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं एंड ट्विटर पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। So let's start with it. First question क्या है, मैनी सेल्स टुगेदर फॉर्म्स, कि काफी सारे सेल्स अगर एक साथ जुड़ जाएं तो वो क्या चीज बनाएंगे, टिश्यूज, ऑर्गन, ऑर्गन सिस्टम या नन ऑफ the above. तो हमें पता है कि काफी सारे सेल्स एक साथ मिल जाएं तो बनाते हैं टिश्यूज, काफी सारे टिश्यूज एक साथ मिल जाएं तो बनाते हैं ऑर्गन, काफी सारे ऑर्गन एक साथ जुड़ जाएं तो बनाते हैं ऑर्गन सिस्टम, और काफी सारे ऑर्गन सिस्टम एक साथ जुड़ जाएं तो बनाते हैं ऑर्गेनिज्म। तो हमसे क्वेश्चन में पूछा कि काफी सारे सेल एक साथ जुड़ जाए तो क्या फॉर्म करेंगे, तो काफी सारे सेल एक साथ जुड़ के क्या बनाते हैं हमारा tissues. So our correct answer is tissue. Tissue organ बनाएंगे, ऑर्गन ऑर्गन सिस्टम बनाएंगे। Okay, so our correct answer is tissue. Next question की तरफ चलते हैं। क्या बोला है, tissues are of how many types. हमें बोला है कि टिश्यूज कितनी तरह के होते हैं, एक, दो, तीन, चार। सो, बात करें क्लासिफिकेशन टिश्यूज की, तो टिश्यूज हमारे मेनली चार तरह के होते हैं। कितनी तरह के होते हैं, चार तरह के होते हैं। एक हमारे पास होता है एपिथेलियल टिश्यू, एपिथेलियल टिश्यू, और हमारे पास होता है कनेक्टिव टिश्यू, कनेक्टिव टिश्यू, और होता है हमारे पास मस्कुलर टिश्यू, मस्कुलर टिश्यू, और हमारे पास होता है नर्वस टिश्यू। कौन सा होता है, नर्वस टिश्यू। तो ये हमारे पास चार तरह के टिश्यूज हमारी बॉडी में पाए जाते हैं, ठीक है। So our correct answer will be four, ना कि थ्री टू वन नहीं है, करेक्ट आंसर है हमारा फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करें, क्या बोला है, blood is an example of which tissue. हमें बोला है ब्लड कौन से टिश्यू का एग्जाम्पल है, एपिथेलियल टिश्यू का, नर्वस टिश्यू का, कार्डियक टिश्यू का या कनेक्टिव टिश्यू का, ठीक है। तो ब्लड क्या है, पूरी बॉडी में हमारा घूमता रहता है, इधर उधर मूव करता रहता है, सर्कुलेट करता रहता है, और ये क्या करता है, वेरियस हॉर्मोन्स वगैरह या जो भी हमारा पार्टिकल्स हैं उनको क्या करता है, ट्रांसपोर्टेशन का, ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है। तो ये क्या है, एक कनेक्शन की तरह काम करता है बिटवीन वेरियस साइट्स, मतलब एक बीच के रास्ते का काम करता है काफी सारे ऑर्गन्स और जगहों के लिए। So it is an example of connective tissue. ये किसका एग्जाम्पल है, कनेक्टिव टिश्यू का। ये काफी सारी चीजों को क्या कर रहा है, कनेक्ट कर रहा है। अगर आपको यही सारी चीजें थ्योरी में कवर करनी है तो हमारी Udit Pharmacy क्लासेस की एप्लीकेशन है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या गूगल प्ले स्टोर से भी जाके डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें हमने D pharma 1st year, D pharma 2nd year के कंप्लीट वीडियो लेक्चर्स का कोर्स बनाया हुआ है। अगर आपको कोई भी डाउट या क्वेरी है इस कोर्स से रिलेटेड तो आप इस नंबर पर कॉल करके पूछ सकते हैं।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्या बोल रहे हैं, which tissue helps in the conduction of impulses. हमारी जो बॉडी में इम्पल्स है, हमें कोई चीज गर्म लगी, हमारे ब्रेन तक सिग्नल गया, ब्रेन ने बोला हाथ हटा ले, तो ये कंडक्शन ऑफ इम्पल्सेस कौन सा टिश्यू करता है? Epithelial tissue, nervous tissue, connective tissue, none of the above. तो एपिथेलियल नहीं करता है, कनेक्टिव नहीं करता है, कनेक्ट कनेक्ट करने का काम करता है, नन ऑफ द अबव है नहीं। करेक्ट आंसर है नर्वस टिश्यू। जो हमारा नर्वस टिश्यू होता है उसकी यूनिट होती है न्यूरॉन्स। न्यूरॉन्स क्या करती हैं, इम्पल्स को कैरी करती हैं एक जगह से दूसरी जगह तक, मतलब बॉडी में सिग्नल्स को लेके जाती हैं। So nervous tissue is that tissue जो कि कंडक्शन ऑफ इम्पल्सेस में हमारा हेल्प करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें। नेक्स्ट में क्या लिखा है, how many types of neurons are there on the basis of function. हमें पूछा कि कितने तरह के न्यूरॉन्स होते हैं अगर उनके फंक्शन के बेस पे, उनको उनके काम के बेस पे डिवाइड किया जाए। सो न्यूरॉन्स उनके फंक्शन के बेसिस पे तीन तरह के होते हैं। एक होते हैं हमारे पास सेंसरी न्यूरॉन, एक होते हैं हमारे पास मोटर न्यूरॉन और एक होते हैं हमारे पास मिक्स्ड न्यूरॉन। सेंसरी न्यूरॉन्स वो हैं जो हमारे सेंसरी ऑर्गन्स में प्रेजेंट है, जो सेंसरी ऑर्गन से इंपल्सेस को लेके जाने का काम करते हैं, ठीक है। मोटर हमारे कौन से, जो हमारे जो मतलब मूव कर रहे हैं, हम मूवमेंट कर रहे हैं, वो हमारी इंपल्सेस जो भी ब्रेन स्पाइनल कॉर्ड सिग्नल भेजेगा वो मोटर के थ्रू भेजेगा। और मिक्स्ड में हमारे सेंसरी और मोटर दोनों का कॉम्बिनेशन आता है, ठीक है। तो हमारे काम के बेस पे तीन तरह के हैं, कौन कौन से, सेंसरी, मोटर और mix. Our correct answer is three. Six गलत है, नाइन गलत है, वन गलत है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्या बोला है, the branches of nerve cells are called. Nerve cells यानी कि यहाँ पे न्यूरॉन्स की बात हो रही है कि जो उसकी ब्रांचेज हैं, उसकी शाखाएं हैं, उसको क्या बोलते हैं, एक्सोन बोलते हैं, डेंड्राइट बोलते हैं, सेल बॉडी बोलते हैं, साइनेप्स बोलते हैं। जैसे ये हमारा न्यूरॉन है, मैं एक रफली ड्रॉ करके दिखा देती हूँ। तो ये हमारे किसका, न्यूरॉन का डायग्राम है जैसे। तो इसमें क्या है, ये हमारा न्यूक्लियस होता है, ठीक है, ये हमारा सेल बॉडी होता है, और ये जो इसकी शाखाएं निकली हैं इनको बोला जाता है डेंड्राइट्स। ये हमारा एक्सोन होता है, ठीक है, और ये हमारे एक्सोन टर्मिनल या इन्हें एक्सोन बड्स भी बोला जाता है। ये हमारे क्या टर्मिनल्स है, ठीक है। तो हमसे पूछा है कि जो न्यूरॉन्स हैं उसके जो ब्रांचेज हैं यानी कि शाखाएं हैं उसे क्या बोला जाता है, तो हम देख सकते हैं उसे बोला जाता है dendrite. So it is our correct answer. Axon हमारा ये रहा, सेल बॉडी हमारा ये रहा, और साइनेप्स में आगे आने वाले क्वेश्चन में आपको क्लियर कर दूंगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करें। क्या बोले, the space between two neuron, दो न्यूरॉन्स हैं आपस में जुड़े हुए हैं, तो उनके बीच की जो जगह होती है तो उसे क्या बोलते हैं। जैसे कि ये हमारा न्यूरॉन है, मैं रफली ड्रॉ कर रही हूँ अभी, पीछे आप ऐसे डायग्राम देख ही चुके हैं।
ठीक है, ये है। तो इसी के नीचे हमारा दूसरा होगा न्यूरॉन। तो ऐसे ऐसे आगे आगे सो ऑन हमारे न्यूरॉन्स होते हैं। तो इनके जो बीच का ये स्पेस है, ये वाला जो खाली स्पेस है आप देख सकते हो, ठीक है, मैं दूसरे कलर से मार्क करने की कोशिश करती हूँ। ये हमारा जो बीच का ये वाला स्पेस है इनका, ठीक है, तो इसको बोलते हैं हम साइनेप्स। क्या बोला जाता है? साइनेप्स। साइनेप्स क्या है? हमारा वो जगह है जहाँ पे ये ऊपर वाला जो भी कंडक्शन इम्पल्सेस होंगे उनको निकालेगा और वो यहाँ पे जाएंगे और दूसरे वाला न्यूरॉन उनको क्या करेगा, कैच करेगा। तो जो बीच की जगह है उसे बोला जाता है साइनेप्स। एक्सोन हमें पता है ये पार्ट होता है, डेंड्राइट हमें पता है पीछे ही पड़ा है, उसकी ब्रांचेस होती है, ठीक है। नन ऑफ द अबव है नहीं क्योंकि साइनेप्स हमारा क्या है, करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्या बोला है, which tissue is present with the bone and provides flexibility. ऐसा कौन सा टिश्यू है बॉडी का जो कि बोन के साथ, हड्डियों के साथ प्रेजेंट होता है और उन्हें फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करता है। फ्लेक्सिबिलिटी से यहाँ हम समझ सकते हैं कि उन्हें मूवमेंट प्रोवाइड करता है। अब हमारा जो गोडा है, नी बोलते हैं जिसको, ठीक है, टकना, घुटना आई गेस, हाँ घुटना, ठीक है। तो घुटना क्या है, वहां पे दो हड्डियां हैं, एक हमारे नीचे वाली टांग की, एक हमारे जो थाइस की हो गई। तो वहां पे जो दो हड्डियां हैं वो आपस में जुड़ी हुई हैं, रब कर रही हैं एक दूसरे को। मूव कैसे कर रही हैं, दो बोन्स आपस में मूव करती है कार्टिलेज टिश्यू की हेल्प से। किसकी हेल्प से? कार्टिलेज टिश्यू की। क्योंकि नर्वस टिश्यू क्या है, नर्वस टिश्यू हमें पता है न्यूरॉन्स का है, ठीक है जी। और क्या है, एपिथेलियल टिश्यू हमें पता है स्किन वगैरह में प्रेजेंट होता है, तो ये भी हमारा यहाँ ब्लड वेसल्स में प्रेजेंट होता है या हमारे ग्लैंड्स वगैरह को लाइन कर रहा होता है, ठीक है। तो कार्टिलेज टिश्यू हमारा एक ऐसा टिश्यू है जो कि क्या करता है, जो कि बोन्स के साथ प्रेजेंट है और उन्हें मूवमेंट प्रोवाइड करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। हार्डेस्ट कनेक्टिव टिश्यू, हमें बोला है हार्डेस्ट, सबसे हार्ड कनेक्टिव टिश्यू कौन सा है? ब्लड। ब्लड तो हमारा फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है, फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है, तो ये तो हो नहीं सकता, ठीक है। एडिपोज टिश्यू की बात करें, एडिपोज टिश्यू हमारा फैट टिश्यू है, तो ये भी हो नहीं सकता। नन ऑफ द अबव है नहीं। बोन, बोन क्या है, क्योंकि ऑर्गन टू ऑर्गन कनेक्ट कर रहे हैं, हमारा पूरा स्केलेटन फॉर्म कर रहे हैं, हमारा पूरा ढांचा हड्डियों का फॉर्म कर रहे हैं, स्केलेटन फॉर्म कर रहे हैं, तो ये कनेक्टिव टिश्यू की तरह काम करता है। और सबसे हार्ड कनेक्टिव टिश्यू की बात करें तो सबसे हार्ड हमारा कनेक्टिव टिश्यू कौन सा होगा, bone. So this is our correct answer. Okay, so this is all about today's video. Hope आपको अच्छे समझ आ गया हो। कोई भी डाउट हो आपका, आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम जरूर आंसर करने की ट्राई करेंगे। और हमारा दूसरा चैनल है जिसका नाम है EasyNursing Lectures, प्लीज आप जाके वहाँ पे विजिट करें। अब वहाँ पे हम nursing and medical videos upload करते हैं। So thank you.